हेले परिवरीवन आज हम उन्द्वाक्सिंग करेंगे एक्समेट का स्टायलस पें जो कि अपन नोबाइल टैप या फिर प्रकोई भी टश्क्रिं डिवास पर जो पेंड रहता है आप उनको यूज करने के लिए वो उनको यूज कर सकते है एक्समेट का स्टायलस पेंड है इ इसका साइज है 6.49 इंचेस और यह पूरा अलुमिनियम का बोड़ी है उतलब मेटल बोड़ी है एकदम और उनने बता है कि यह कैप यह तो मैगनेट इफेक्ट है इसमें मुदलब ऐसा पर रखेंगे तो यह आटास हो जाता है यह पर यह तिप दिया गया है उन्होंफित कमपड़िबल है मौबायल के साथ यह जो डिस्क टिप है इसको ऊपन निकल सकता इस है यह ऑपन दूसरे साइज का टिप भी यह इसे कर सकते है इससे लगा देता हो यह आपर अ e और यह पीछे की तरब जो है कि आपने रिमू कर सकते हैं इसको इसके अंदर एक हीड़न टिप रहता है और यह जो कैप है उसको अपने से पीछे लगा लगते हैं करता हूं मुबाइल पर उसके सैंपल्स भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि मुझे दो लाइट वेट लग रहा है कि आपने अपने देखते हैं यूश करके कैसा है मतलब टर्च हो गए रहा कि तेंक्यू अभी मैं आपको इसका एक डेमो दिखा देता हूं इसका जो टीप ह देखो रबर का टीप है और उसके वज़े से अपने मुबाइल को स्क्राचेश वेगरा नहीं आएंगे मैं आपको एक ड्राइंग बना के दिखाता हूं इसके सिंपल ड्राइंग बनाएंगे अपन और ड्राइंग बना देता है और एक बड़ा सर्कल बनेंगे ऑके बाइद में लाइन बना देता है लाइन बना देता है इसमें कलर फिल करते है कि अधर चेंज कर सकते है बना इसे तो इसे अपन बाकी बहुत सरे इलिस्ट्रेशन वगरा इसमें इसकर करके बना सकते हैं इसका जो टचिंग और यह जो इसका रिस्पॉंस का टाइमिंग है वो मुझे बहुत अच्छा लगा और इलिस्ट्रेशन के लिए तो मुझे बहुत पसंद आया और मैंने बागी अच्छे-चे इलिस्ट्रेशन की है वो में भी आपको दिखाऊंगा इसके बत अब यह अपन इसका ओवराल रिईव देंगे आपको तो देखिए जो इसका टीप है वो रबर का है तो मुझे अच्छी चीज लगी क्योंकि मोबैल को स्क्रैच वगर नहीं तो अभी मेरे मोबैल को पहले से यह स्क्रैच है देखो इसका रिस्पॉंस टाइम भी बहुत अच्छा है उपर से लाइट वेट है औ और हाथ में जो पकड़ेंगे तब भी एकदम गरीप अच्छे से आता है इसका सो थोड़ा प्राइच जादा है लेकिन साधा वाला यूज़ करके और मोबैल को स्क्रैच जाएंगे उससे अच्छा तो ये एक्समेट का स्टाइलस आपको लेना चाहिए वर्थ बाएंगे इसा मुझे लग जाएंगे एकोंकार सपना करता पुरक निर्पो निर्वेर अकार नूरत अजुनी सैभं गुर्परसादु जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच नहोवई जे सोची लखवार चुपए चुपना होवई जे लाए रहा लवतार पुखिया पुखना उतरी जे बनना पुरिया पारन सहस्यान पालक हो है ता एक न चले नान किव सच जी आरा हो ये किव कोड़े तुटे पाल पुखमर जाई जलना नानक लिख्याना वाई गुरुजीता खालसा वाई गुरुजीती दिफटे